Hey guys, welcome one second to our YouTube channel Taking Master the Shrattu guys आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबल में Flash Alert, Flash App कैसे यूज करेंगे कैसे अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आपको इस वीडियो को पूरा end तक देखते रहना है यहाँ पर आप देख सकते हो 4.6 इसको स्टार मिले हुए है 46 के इसके रिव्यूज है, 3 पलस रेटेड ए और 5 मिलियन पलस इसकी डाउलोड ही है आपको भी डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद आपको इस एप को ओपन कर ज़ना है तो guys हम इस app को open कर देए ठीक है open कर दिया open करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इस तरह का इंटरफेस से देखने को मिल जाएगा और आपकी app है जो यह open हो जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हो तो guys यह application किसलिए बनी हुई है आपको मैं पहले बता जाता यहाँ पर mobile में जब call आता था तो guys आपके वाले flash चालू बंद नहीं होती थी तो उसको यहाँ पर on करने के लिए इस app के लिए मैं आपको बताने बला हूँ तो यहाँ से पहले तो close कर देए फिर आपको language select करनी है ठीक है language select करनी है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यह इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आपको बटन आज देखने को लिखा हुआ इसके निचे नोटिफिक्शन एंड इसके निचे सलेक्ट एप यहाँ आपको दिखा हुआ है ति आप निचे flashing type flash speed यह पर आप टेस्ट वाइडवांस सेटिंग्स आपके यहाँ पर मिल आपको अलाओ कर दोना है तो आपके निचे नोटिफिक्शन और आती है तो आपके यहाँ पर फ्लेश जो आपकी चालू हो जाएगी और आपको पता चल जाएगा इसके बाने यह पर select app लेखा हुआ है आपको select app मतलब यह पर select app मतलब यह पर देख सकते हैं आप Chromebook, flash app, game space, game space, google, आपके मोड़ में जितनी भी apps होगी आपको यहाँ पर देखने हो मिलेगी यहाँ पर कैस देख सकते हो इनकी सब की notification आएगी notification को यह से enable कर देना है तो कैस आ मतलब यह पर यह पर यह होता है फिर आप देख सकते निचे flash type continuous इस पर आपको click करना है यहाँ पर देख सकते हैं आपको continuous flash मिलती है और यह आपको rhythm flash मिलती है इसके निचे आपको एक option करता है flash speed का यहाँ पर flash की speed आप कितनी करना साथ है तो फ्रेस की speed भी कर सकते हो फिर आपको निचे test पर क्लिक करना है test करना सब्सक्राइब देख सकते हैं आप यह पर फ्रेस्ट पर क्लिक करते हैं आपको देखने को मिल जाएगी जब आप इस app को यूज़ करना है तो आपको पता से जाएगा कि कैसे यूज़ करना है फिर आप निचे की तब scrolling करते हैं यहाँ पर देख सकते हो advanced settings option देख आए इस advanced setting पर आपको क्लिक करना है फिर आपके सामने पहले एड आएगी इस एड को यह से close कर दिजिए एड को हम close करते है एड को close करते हैं यहाँ पर देख सकते हो मारे सामने और आ गई है यहाँ पर देख सकते हो और भी settings मिलती है आपके देख सकते हो फ्लेशलight को option है Flesh light पर क्लिक करते है तो क्यatives you watch अपने मपने में फ्लैसलाइट एप है जो कैसे यूज़ कर सकते हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में बता देना वीडियो चल लगा उतो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना